अगर आप YouTube पर हमारे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। फेसबुक पर हमारे कार्यक्रम को देखने के लिए voice of Panipat page follow करें, शेयर और लाइक करें और साथ ही VOICE OF PANIPAT ग्रुप भी ज्वाइन करें।
Nexgen Visa Consultant. UK study visa apply now get 2 year work permit after complete your course. No consolation charges, no application fees. Address Ram Gopal Estate, Vishan Sarup Colony, Panipat. Contact number nine zero nine four two double zero four eight four.
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कुलवंत सिंह और आप देख रहे हैं VOICE OF PANIPAT। चुनाव निकल गए, त्योहार भी निकल गए, बीजेपी की सरकार भी बन गई, लेकिन कैसे बनी सभी को पता है। पिचहत्तर पार का जो नारा दिया गया था वो चालीस तक आकर सिमट गया। इस दौरान शहर के क्या हालात रहे, पानीपत की मेयर अवनीत कौर कहाँ गायब हो गई थी, लोग पूछते हैं कि कूड़ा करकट फिर आ गया, गंदगी फिर आ गई। इसी मुद्दे को लेकर हम मेयर अवनीत कौर के पास हैं, उन्हीं से बातचीत करते हैं। अ, अवनीत जी, इलेक्शन में आप काफ़ी बिजी रहे, अभी मेयर अवनीत कौर कहाँ है, फील्ड में दिखेंगी नहीं दिखेंगी, क्योंकि सफाई व्यवस्था का फिर से बुरा हाल हो गया।
जी, पहले तो आपके चैनल के माध्यम से आपकी पूरी टीम को और पानीपत के सभी शहरवासियों को मैं त्यौहार जितने भी फेस्टिवल्स गए हैं उन सब की शुभ शुभकामनाएं देना चाहूँगी। और हमारी नई सरकार भी बनी है तो उस चीज़ के लिए भी मैं पानीपत शहरवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं दूँगी। और अगर रही बात कि मेरे ग्राउंड पे आने की, तो मैं यही कहूँगी कि जिस दिन से इलेक्शन ख़त्म हुए और आफ्टर रिज़ल्ट मीन्स उसके आफ्टर फेस्टिवल्स मैंने जो है अपना काम करना शुरू कर दिया। पहले दिन मैंने जेबीएम वालों के साथ मीटिंग की कि शहर में फिर से हर जगह पर गंद पड़ा हुआ है, मैंने खुद देखा है और उनसे मैंने उनको मैंने 48 आवर्स का टाइम दिया है। 48 आवर्स के अंदर अंदर मैंने उनको यही ऑर्डर दिए हैं कि मुझे शहर साफ़ चाहिए और अगर 48 आवर्स के अंदर अंदर वहाँ गंदगी कहीं भी मुझे दिखती है तो वहाँ पर ही जेबीएम का ऑफिस वहीं पर बनाया जाएगा। और फिर उसके बाद मैंने सभी कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ मीटिंग की है और उनके साथ काफ़ी बातचीत की है, जिनकी वजह से पानीपत के अंदर जो काम के अंदर क्वालिटी या फिर हम क्वांटिटी की बात करें जो नहीं देखी जा रही थी, इन सब इन सब चीज़ों के लिए बहुत ज़रूरी था कि एक बार नई सरकार बनने के बाद उन चीज़ों के ऊपर ज़रूर ध्यान दिया जाए। तो इसीलिए हमने कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ काफ़ी पॉइंट्स डिस्कस किए।
लेकिन कुछ ऐसी भी बातें उठी थी कि कहीं ना कहीं ठेकेदार थे, कॉन्ट्रैक्टर जो भी हैं, दबाव में काम कर रहे थे, कमीशन का खेल अ, पिछली सरकार में, जो आपकी पिछली सरकार रही है, निगम में चलता ही रहा है, भ्रष्टाचार का खूब बोलबाला रहा। तो कुछ बताया होगा ठेकेदारों ने उन्हें क्या दिक्कत है, कुछ इस बात का खुलासा किया उन्होंने कि कमीशन का खेल चलता रहा है।
जी देखिए, उन्होंने मुझे स्ट्रेट फॉरवर्ड आकर ऐसा कुछ नहीं बताया कि कमीशन का कुछ ऐसा खेल चल रहा था या नहीं, लेकिन मुझे ऐसे सुनने में आया है कि कहीं ना कहीं कमीशन का खेल चल रहा था, तभी निगम को भ्रष्टाचार के नाम से जाना जाता रहा है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे कार्यकाल के अंदर अंदर जितने भी टाइम मैं अपनी इस सीट पर हूँ, भ्रष्टाचार के ऊपर अंकुश ज़रूर लगेगा। जो कमीशंस वगैरह अगर पहले चलती भी थी तो उनको अब बंद करना पड़ेगा। कमीशन का खेल अब टोटली तरीके से, हर तरीके से बंद होगा।
लेकिन जो पीछे जो चला गया सारा, उसकी फाइलें खुलवाने का कोई है? क्योंकि सड़क के ऊपर सड़क बना दी, ई टेंडरिंग का भट्ठा बैठ गया, नेट बंद करके, ई टेंडरिंग बंद करके उसके बाद टेंडर दिए गए उन चीज़ों के लिए, क्योंकि अब पब्लिक जानना चाह रही है कि मेयर को अवनीत कौर एक्शन में आएंगी या नहीं आएंगी, क्योंकि अब जो पिचहत्तर पार का नारा था, लोगों ने जुमला पर लोगों ने क्या देखा, जुमला है, चालीस पे आके खड़े हो गए, ग्राउंड पे वो काम नहीं हुआ जो लोग चाहते हैं। अवनीत, वो अवनीत कौर कहाँ हैं जो शुरू से बनी थी, स्कूटी लेके, एक्टिवा लेके अपना बैठ के गलियों में चलेगी, मौके पर खड़े होकर आ, सारा माहौल देखा, हालात वैसे के वैसे बन गए। अब मेयर अवनीत कौर एक्शन में कैसे आएगी?
जी बिल्कुल, मैं पब्लिक को, पानीपत की पब्लिक को यही कहना चाहूँगी, मेयर अवनीत कौर को आप लोगों ने ही बनाया है, आप लोगों की वजह से मुझे आप लोगों की सेवा करने का मौका मिला है। तो मैं कहीं नहीं गई, मैं अपने पानीपत शहर के लिए ही सोच रही थी और पानीपत शहर के लिए ही मैं अपना काम कर रही हूँ। और जैसे ही मुझे अभी टाइम मिलेगा, जैसे ही मेरी दो तीन मीटिंग्स मैंने और करनी है, वो मीटिंग्स ख़त्म करने के बाद जो भी कंक्लूजन निकलेगा, हमारी विधायक साहब से भी, जो अब हमारे नए विधायक बने हैं, और महिपाल ढांडा जी के साथ बैठकर हम लोग पूरा प्रोसीजर बनाएंगे और पूरी प्लान तरीके से हर चीज़ का काम होगा, ताकि कहीं ऐसा वो जहाँ मैं जाती थी और वहाँ सफाई हो जाए और मेरे मेरे जहाँ मैं ना जाऊँ वहाँ सफाई ना हो, तो उस चीज़ का भी कोई आ, मुझे लगता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन इसीलिए मैं ग्राउंड पे ज़रूर जाऊंगी, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जहाँ मुझे गंदगी दिखेगी तो वहाँ पर मैं उनको टाइट भी करूँगी जेबीएम वालों से, आ, क्योंकि हमने काम जेबीएम वालों से ही कराना है। और ग्राउंड पे हमेशा ही जुड़ी रही हूँ और जुड़ी रहूँगी। और अब हर काम जो है एक प्लान तरीके से होगा। पहले कोई भी काम अगर हम किसी भी डिपार्टमेंट के काम में देखें तो किसी भी डिपार्टमेंट में कोई भी प्लानिंग नहीं करके काम हो रहा, तो पहले सबसे पहले उसकी प्लानिंग बिठानी है। उसी प्लानिंग बिठाने की वजह से ही आपकी अवनीत कौर जो है ग्राउंड पे नहीं दिख रही। तो ऊपर से सिस्टम को ठीक करना है, इसी वजह से हम लोग जो है मीटिंग्स ले रहे हैं और उस चीज़ में मैं बिज़ी हूँ।
पहले जेबीएम की बात करते हैं। जेबीएम सारा मामला सबके सामने कि जेबीएम सोनीपत से चलाई जाती थी, सोनीपत में नेता का नाम था, फिर दूसरा नाम हुड्डा से जो नेता है उनका नाम आया कि वो लोग चला रहे हैं। उसके हिसाब से जेबीएम क्योंकि दबाव में काम नहीं कर रही थी, क्योंकि उनके पास उनके ऊपर नेताओं का हाथ था, इसलिए वो मन मर्जी से अपना काम कर रहे थे। अब वो दोनों नेता नहीं है, ग्राउंड में नहीं है, तो क्या लगता है कि जेबीएम कंपनी अब अपने हिसाब से, आपके हिसाब से चलेगी, प्रमोद विज के हिसाब से चलेगी?
जी बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली ऐसे ही होगा कि जेबीएम को काम करना ही पड़ेगा। अब मेरे जो कार्यकाल रह गया है, जो मेरा टाइम पीरियड रह गया है, उसके अंदर डेफिनेटली जेबीएम को काम करने की अकल आ जाएगी। जो भी उनके मैन पावर्स कम है या कुछ भी ऐसा कम है, एक बार हमारी पूरी सरकार बन जाए, एक बार हमारा पूरा कैबिनेट बन जाए, उसके बाद मैं ऊपर ऊपर तक जाऊंगी, जहाँ तक मैं जा सकूँगी वहाँ तक उसकी फ़ाइल जाएगी और इनको डेफिनेटली काम करना होगा। और विधायक जी मेरे साथ हैं तो मुझे किसी चीज़ की कोई परवाह ही नहीं है। पानीपत की पूरी सरकार मेरे साथ है, पानीपत की पूरी पब्लिक मेरे साथ है, तो अब सफाई करने से लिए करने से कोई भाग नहीं सकता और कोई रोक नहीं सकता।
क्योंकि मेयर जी जो आप काम करवा रही हैं, आपके लेवल के काम नहीं है। गली गली में जाके आप सफाई करवाएं, छिड़काव करवाएं, लोगों से मिलें, ये काम तो एक गली का पार्षद भी करवा सकते हैं। इन कब से छुटकारा मिलेगा आपको? मतलब कब ये समस्याएं सारी हल हो जाएगी कि अब मेयर अवनीत कौर को पीछे देखने की जरूरत नहीं है, अब कोई नया टारगेट लेके चलें?
जी देखिए, एक तो मैं किसी भी काम को छोटा या बड़ा नहीं सोचती। जो काम पब्लिक के हित के लिए होगा तो वो मैं आधी रात को भी वहाँ खड़े होके वो काम कराने के लिए मुझे कोई झिझक नहीं होगी, चाहे मुझे कहीं से कूड़ा उठाना पड़े, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े for the betterment of Panipat public, मुझे कुछ भी करना पड़े मैं करूँगी। मुझे उस चीज़ से मैं पीछे नहीं भागती। और सेकंड बात ये कि अगर मैं पानीपत की मेयर होकर अगर मैं बाहर निकल रही हूँ तो मैं पब्लिक को भी कहीं ना कहीं अवेयर कराना चाहती हूँ कि आप लोग भी सब मेरे साथ जुड़ें, एक यूनिटी की तरह हम लोग पानीपत शहर का विकास करें। किसी भी, चाहे मैं किसी भी स्ट्रीम में उतर रही हूँ, अगर मैं किसी रोड देखने के लिए उतर रही हूँ तो मेरा मकसद एक यही है कि पानीपत की पब्लिक जिसके घर के आगे सड़क बन रही है उसको आवाज़ उठानी आए कि हाँ अगर ये सड़क बन रही है तो ये ठीक नहीं बन रही। तो मेरा मेरा मेन मोटो यही होता है कि पानीपत की पब्लिक को हर तरह से अवेयर करना कि उनकी आवाज़ अब सुनी जाएगी।
आपके पार्षद गड़बड़ करते हैं, उन पर भी कोई कार्रवाई होगी?
जी बिल्कुल ज़रूर होगी। मैंने तो अभी कल की मीटिंग में मैंने साफ यही बोला है कि कोई भी नेता या कोई भी बड़े से बड़ा नेता अगर किसी भी तरह का अगर कॉन्ट्रैक्टर्स के ऊपर या किसी के भी ऊपर कुछ भी ऐसा प्रेशर बनाता है तो उस अगले दिन ही हम उसको उसकी सभी चीज़ों के साथ हम उसको मीडिया में पब्लिश करेंगे।
तो अभी पीछे एक पार्षद की ऑडियो वायरल हुई थी, कमीशन का खेल की बात चल रही थी, उस पर कुछ कार्रवाई की आपने?
जी देखिए, मैंने पार्षद के साथ बैठकर बात की और उन्होंने उनका ये कहना है कि वो उनकी आवाज़ नहीं थी, उनकी आवाज़ को डब किया गया है और जिसको ऐसा लगता है कि वो वही पार्षद है या जिसकी भी कंप्लेंट है वो उस चीज़ की एक बार कार्रवाई कर सकता है, उस चीज़ की उस चीज़ को मेन उस तक जा सकता है कि वाकई ही वो है या नहीं, तो उसके ऊपर पक्का से कार्रवाई।
लेकिन आपने अपने स्तर पर कार्रवाई नहीं कराई है, तो चोर कभी थोड़ी कहेगा कि मैंने चोरी की है, वो तो सबको पता है किसकी आवाज़ थी।
लेकिन आपने अपने स्तर पर
नहीं, कुछ प्रूफ तो होना, कुछ ऐसा प्रूफ नहीं है। अब पार्षद बोल रहा है कि वो आवाज़ मेरी नहीं है, या सामने वाली पार्टी या जो उनके ऊपर आरोप लगा रही है, एक बार मुझसे मिले, अगर मुझसे बातचीत करे कि वाकई वो कोई कोई तो हो उस बात को होल्ड करने के लिए, कोई भी नहीं है। और पहले से मैंने उनसे बात की, जिस दिन मेरे को मेरे संज्ञान में ये मामला आया तो उसी दिन मैंने पार्षद को बुलाकर उनसे स्पेशली स्ट्रिक्टली उनसे यही पूछा कि क्या ये आपकी ऑडियो है, तो उन्होंने मुझे कहा कि ये आवाज़ मेरी है ही नहीं और मैं उस दिन पानीपत था ही नहीं। तो अब अगर कुछ भी इस विषय में मुझे कुछ भी प्लस पॉइंट दिखता है या फिर कुछ भी ऐसा वेट दिखता है कि कोई ऐसी बात पे, तो उसके ऊपर पूरी कार्रवाई होगी और पूरा उसके ऊपर जो है देखा जाएगा।
पिछले टर्म में नंबर प्लेट और नेम प्लेट की राजनीति बड़ी चली, गली गली में पार्षदों की नंबर प्लेट उखाड़ के अपनी लगा दी, विधायक जो थी पिछली आपकी उनकी नेम प्लेट शहर में ज़्यादा देखी गई। को name number plate name plate के ऊपर भी आप कुछ कल जो आपने की है मीटिंग उसके ऊपर भी कुछ संज्ञान लिया?
जी बिल्कुल, हमने सभी कॉन्ट्रैक्टर्स को यही अपील की है कि वो कहीं पे भी किसी भी कोई भी रोड बनाता है या कोई भी पार्क बनाता है या कोई भी नाली बनाता है, उसके ऊपर विधायक को अपना नाम नहीं चाहिए, मेयर को अपना नाम नहीं चाहिए। हमें कहीं नहीं दिखाना कि ये सड़क मेयर ने बनाई है, ये सड़क जो है विधायक ने बनाई है। हाँ, अगर कोई एमसी चाहता है कि उसकी रोड के ऊपर उसकी प्लेट लगे तो वो अपने पैसों से वो लगवा सकता है, क्योंकि कोई भी ठेकेदार है अगर वो प्लेट लगाता है तो उसके पैसे ना वो मेयर से लेता है ना वो विधायक से लेता है, पैसे उसकी जेब से जाता है। तो भ्रष्टाचार का जो मेन हम कहते हैं स्टार्टिंग पॉइंट जो है निगम का, वो यहीं से शुरू होता है कि विधायक या मेयर उसकी जेब से पैसे लेकर वहाँ पर नेम प्लेट लगवा रहा है। तो ये हमें ऐसा नहीं चाहिए। हम यही चाहते हैं कि जिस जितने पैसों की वो वहाँ पर पत्थर लगाता है, जितना का वहाँ पर वो स्टोन लगाता है, कम से कम उसकी मेरे हिसाब से छः सात हज़ार कीमत होगी। मैं ये चाहती हूँ कि उस पैसों से अगर उसने अगर उसको यूज़ भी करना है तो उस पैसों से बड़े बड़े साइन बोर्ड्स लगवाए जाएँ, हर गली के अंदर दो दो साइन बोर्ड हो, जहाँ पर पब्लिक देख सके कि इस सड़क के अंदर क्या मटेरियल यूज़ होना है, इस सड़क के अंदर क्या मटेरियल की कितनी लेयर्स यूज़ होनी है, इसका कौन कॉन्ट्रैक्टर है, इस इस गली का कौन जेई है, कौन एमई है, उनके नंबर, और ये सड़क कितने साल तक चल चल सकती है, कितने साल तक चलेगी, और अगर उतने साल तक नहीं चलती तो उन्होंने कहाँ कंप्लेंट करनी है। ये सब चीज़ें जो है ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रांसपेरेंसी इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट, और हमारी सरकार यही कहती है ये कि ट्रांसपेरेंसी एक पहला चीज़ है जो हम पब्लिक को देना चाहते हैं कि पब्लिक अवेयर हो और पब्लिक के जो है ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, ताकि पब्लिक अगर कुछ भी चाहे, कुछ भी पूछना चाहे तो सामने उसके लिखा हो, उसको कहीं इधर उधर ना झांकना पड़े, कहीं उसको इधर उधर कॉल ना करना पड़े। तो हमने कल मीटिंग में यही डिस्कस किया।
तो इतने टाइम बाद क्यों जागी, पिछले टर्म में आपने ये बात क्यों नहीं की?
मेरी टर्म, मेरे हाउस मीटिंग में अगर आप मेरी कोई भी आप ऑडियो देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, मेरे हाउस मीटिंग के अंदर ये एजेंडाज हैं कि सड़क के ऊपर जो है जो जो है ये साइन बोर्ड्स लगने बहुत ज़रूरी हैं और हम लोगों ने इसको पास कर रखा है हाउस में और वर्क ऑर्डर्स के अंदर डलवा भी रखा है। लेकिन कॉन्ट्रैक्टर्स के साथ मीटिंग नहीं हो पाई कि उनको हम फेस टू फेस ये बात बोलें। और अभी हमारी विधायक से बात हुई है, उनको इस चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तभी उनके अप्रूवल के बाद हमने ये चीज़ जो है कॉन्ट्रैक्टर को बोली है और यही चीज़ मीडिया में हमने दी।
अवनीत जी, पूर्व में जो विधायक थे आपकी रोहिता रेवड़ी, मानती हैं या इस बात को क्लियर करेंगे? आप क्लियर नहीं करेंगे तो पानीपत पूरा देख रहे हैं। उनके जो विधायक के पति हैं सुरेंद्र रेवड़ी, उनका पूरा का पूरा होल्ड था निगम के ऊपर। इस बात को आप डिनाई करती हैं, मानती हैं कि कहीं ना कहीं उनका होल्ड था पूरा, इसीलिए जो सारा भ्रष्टाचार का खेल खेला गया ठेकेदारों द्वारा, सड़क ऊपर सड़क बना दी गई, ई टेंडरिंग का मामला चला गया। दूसरा, सरबजीत जो उसका पीए था, जब भी बात होती थी वो निगम में किसी न किसी की फाइल उठा के घूमता था। आप कहते हैं कि सांसद ईमानदार हैं, विधायक ईमानदार हैं, मेयर ईमानदार हैं, कहीं ना कहीं डाउट था पिछली जो टर्म क्या है कि पूर्व में जो विधायक पति हैं उनका पूरा का पूरा था होल्ड।
देखिए, मैं यही कहूँगी कि हमारी जो विधायिका हैं वो बहुत ईमानदार रही हैं और उन्होंने काफ़ी अपने कार्यकाल में काम कराए हैं और कुछ जो काम रह गए हैं वो, क्योंकि कोई भी ऐसा नहीं होता पाँच साल के अंदर हम सारे काम कर पाएँ, अगर पाँच साल का और मौका मिले तो वो काम हो जाते हैं। लेकिन मैं यही कहूँगी कई बार अफसर ऐसे आ जाते हैं, ऑफिसर्स ऐसे आ जाते हैं, ब्यूरोक्रेट्स ऐसे घुमा कर रख देते हैं पॉलिटिशियंस को कि उनको ये नहीं समझ आता कि वाकई ही ये चीज़ ठीक होगी या नहीं। उनकी हाँ में हाँ मिलानी, इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जो है गड़बड़ हुई है और सारा का सारा।
आपने बयान ये दिया है कि विधायक ईमानदार, पार्षद और सांसद ईमानदार, मेयर ईमानदार, पीछे ईमानदार नहीं थे।
नहीं, बिल्कुल ईमानदार थे। मैं इस बात को बार बार कहूँगी कि हमारे जो पहले रोहिता रेवड़ी जी थी वो ईमानदार थी, उन्होंने अपने ईमानदारी से ही अपना कार्यकाल पूरा किया है। और अब ये पार्टी का डिसीज़न होता है कि उन्होंने आगे किसको मौका देना है, इसमें हम लोग ना टांग अड़ा सकते हैं, ये बहुत ऊपर लेवल की बात होती है।
एक मीडिया में बयान भी आया था कि जो सरबजीत हैं आपकी तरफ से कोई बयान था कि अब वो ऐसे नहीं देखेंगे, अब रूटीन के काम जो होंगे मेयर ही करेगी या विधायक करेंगे, कि विधायक और सांसद का इंटरफेयर नहीं होगा।
जी देखिए, ये बात तो बिल्कुल सच है कि अगर कोई काम करना है तो वो किसी जो पॉलिटिशियन है उसको पता होना चाहिए कि खुद काम करना चाहिए, हर चीज़ हर फाइल कहाँ से कहाँ जा रही है उसको उस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए। और पीए का काम सिर्फ इतना ही होना चाहिए कि जो अगर वो निगम में आए या कोई भी विधायक, अब हमारे प्रमोद विज जी विधायक बने हैं, उनका भी पीए है, पीए है, अगर वो अगर निगम में आते हैं तो मोस्ट welcome, but लेकिन उनकी लिमिट्स यहीं तक ही हैं कि वो आए और अपना काम करके जस्ट चले जाएँ। और इससे ऊपर विधायक की ना कोई इससे ऊपर ना पीए की कोई ड्यूटी होती है और इससे ऊपर अगर कुछ ऐसा पीए करता भी है तो वो गलत है, नहीं करना चाहिए।
लेकिन मतलब ऐसा हुआ है, आप मानते हैं को नहीं हुआ? क्योंकि आप विधायक की बात कर रही हैं रोहिता रेवड़ी, रोहिता रेवड़ी तो आज तक निगम में देखी नहीं गई। सुरेंद्र रेवड़ी का ही नाम बार बार भ्रष्टाचार के ऊपर आता रहा है कि सुरेंद्र रेवड़ी जो उनके पति हैं, अफसर जो हैं उनके अंडर में काम करते रहे हैं। अभी खुल के बात करें तो एक आपके एक्शन का ही मामला था, आप ट्रांसफ़र रुकवाते थे, वो ट्रांसफ़र करवा के करवा के आ जाते थे, वो मामला। दूसरा सरबजीत वाली जो बात खुली है कि आप जैसा बता रहे हैं कि पीए का इतना काम होता है कि वहाँ पर आए और अपना काम करके चला जाए, लेकिन वो फाइलों तक भी उनका, उनके हाथ में भी फाइलें देखी जाती थी और पूरा का पूरा इंटरफेरेंस ही उनका होता था।
नहीं, ये बात आप कह रहे हैं कि उनका पूरा इंटरफेरेंस होता था, आपके पास इस चीज़ की क्या प्रूफ है कि उनका पूरा इंटरफेरेंस होता था? जस्ट फाइल अगर उनके हाथ
मैं आपकी बात आपकी बात पे काट रहा हूँ। आपने ये बात कही है कि सिर्फ पीए का इतना मतलब होता है कि वहाँ से होके चला जाए, ठीक है, लेकिन उसके बाद
बिल्कुल बिल्कुल, अपना काम करके चल जाए। वो फाइल काम की भी हो सकती है ना सर, कि अगर उसके हाथ में फाइल है तो हो सकता है विधायिका जी ने भेजा हो उनको कि ये फाइल्स हैं, इस पर साइन करवाने हैं, तो वो ऑफिसर्स के पास गए।
लेकिन मतलब आप इस चीज़ को कर रहे हैं कि पिछले कार्यकाल में कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ निगम में।
नहीं, अगर कुछ भ्रष्टाचार हुआ भी है तो मैं सारा का सारा आरोप जो है ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर लगाऊंगी, ऑफिसर्स के ऊपर लगाऊंगी। उनकी वजह से हमारा पानीपत जो है भ्रष्ट हुआ है, उन्हीं की वजह से हुआ है। और अब उनकी, अब उनका टाइम आ गया है। अब कुछ ऑफिसर्स जो ढंग से काम नहीं कर रहे, जिनको सिर्फ और सिर्फ मुझे ऐसा लगता है कि सिर्फ काम से मतलब ही नहीं है, उनको यहाँ से जाना होगा डेफिनेटली।
आप, आप क्योंकि मेयर हैं, बीजेपी के अंदर की बातें सारी आपके पास होती हैं। ये पुनिया वाला मामला जो एक्सीएन वाला मामला था, क्यों रुकवाना चाह रही थी रोहिता रेवड़ी भी, उसका ट्रांसफ़र नहीं होना चाहिए, और आप लोग क्यों, क्यों करना चाह रहे थे उसका भी ट्रांसफ़र? आप कह रहे थे ट्रांसफ़र ना हो, रोहिता रेवड़ी कह रही थी ट्रांसफ़र हो। ये मामला जो मुद्दा कई दिन तक मीडिया तक भी जाता रहा, अगर जो भ्रष्टाचार नहीं था तो ये मामला क्यों भड़का है?
देखिए, मीडिया में ये बात कहाँ से आई मुझे इस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है। बाकी देखिए, हम नहीं चाहते थे कि ऐसे ऑफिसर्स को यहाँ से जो है भेजा जाए जो काम करने लायक हो, जिसको काम करने की समझ हो, जो दिल से काम कर रहा हो, उसको यहाँ से नहीं जाना चाहिए। और मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर रेवड़ी जी ने कहीं पे भी ऐसा कदम नहीं उठाया कि उसकी वहाँ पर ट्रांसफ़र कराई जाए। उनको सिर्फ और सिर्फ मैं यही कहूँगी कि हमने सिर्फ सिर्फ उनको रोका है। ऊपर ये ऊपर लेवल का काम है कि उनकी ड्यूटीज़ कहाँ से कहाँ ट्रांसफ़र हो जाए, इस चीज़ के लिए हम लोग नहीं बोल सकते। और सिर्फ हम अपनी अपील लेकर ऊपर जा सकते हैं कि हमें ऑफिसर्स और यहाँ पर चाहिए। और हमारे साथ सबकी अपील थी, हम सब जुड़ के ही काम कर रहे थे।
लेकिन जो नोट्स हम लोगों ने देखे थे उसमें तो बाकायदा रोहिता रेवड़ी के साइन थे आ, रुक, उसको अपना ट्रांसफ़र करने के लिए और आपके रुकवाने के लिए थे। हुडा डिपार्टमेंट जो आपके हुडा के लोग नेता हैं वो कह रहे थे कि यहाँ से चला जाए, ये ऑफिसर जो है शरीफ आदमी है। मॉडल टाउन के नेता ये कह रहे थे कि यहीं रुकना चाहिए। उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत थी इस चीज़ को लेकर।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि वो निगम से जुड़े हुए थे और मैं ये चाहती थी कि उनका ट्रांसफ़र ना हो, क्योंकि जो ऑफिसर काम कर रहा है मैं यही कहूँगी कि मैं नहीं चाहूँगी कि वो पानीपत से जाए। और अगर ये अपनी अपनी चॉइस है, अगर आपने कोई ऐसा नोट देखा है तो मुझे ऐसे, मैंने आज तक कोई ऐसा नोट नहीं देखा और ना ही मैंने कभी मेरी उनसे बात भी हुई तो उन्होंने मुझसे ऐसे कोई कोई बात नहीं की हम चाहते हैं कि उसको ट्रांसफ़र करना, नहीं तो हम मिलकर बात करते, बैठकर बात करते। उन्होंने मुझसे कभी ऐसी बात ही नहीं की। और एक दो बार जब मैंने न्यूज़पेपर में उनका बयान पढ़ा तब भी उन्होंने यही कहा कि हमें सिर्फ विकास के कार्यों से मतलब है, उनको ये मतलब नहीं है कि कोई ऑफिसर जो है उसकी ट्रांसफ़र कराई जाए।
मतलब ईमानदार सरकार रही तो टिकट क्यों कैंसिल हो गई उनकी, क्या मानते हैं हम?
मैं ये, मैं यही कह रही हूँ ना कि ये मामला ऊपर के लेवल का है, वहाँ तक हम लोग जा नहीं सकते। ये संगठन का फैसला है और बीजेपी एक बहुत बड़ी पार्टी है, एक ये बहुत बड़ा समूह है, इसके अंदर बहुत लोग जुड़े हुए हैं। हर ग्राउंड लेवल का सोच, हर ग्राउंड से लेके ऊपर तक का वो लोग सोचते हैं, वहाँ तक हम लोग जा भी नहीं पाते। तो ये ऊपर सरकार का आदेश था और इस चीज़ में हम कुछ नहीं कर सकते और हमें ये अपनाना पड़ेगा।
अभी आप नितिन गडकरी जी से मिले थी, वो कटो वाला मामला कहाँ तक पहुँचा?
जी बिल्कुल, हम, हमारी मीटिंग हुई थी उनसे, तो उन्होंने अपनी सर्वे करने के लिए टीम यहाँ पर भेजी थी और उस दौरान हम लोग इलेक्शंस में बिज़ी थे, तो हम लोग उनके साथ अटैचमेंट नहीं कर पाए और वो अपने आप ही रिपोर्ट बनाकर जो है ऊपर मिनिस्टर के पास चली गई है। तो अभी हमने फिर से जो है दोबारा से अपने हमारा चल रहा है, दोबारा से हम लोगों ने लेटर भेजी, मेल भेजी है उनको कि फिर से अपनी टीम को यहाँ पर भेजा जाए और, और होप सो कि दो नवंबर या तीन या चार नवंबर को हमारी बी एंड आर डिपार्टमेंट से भी बात हुई है, वो लोग भी मिलकर चीफ सेक्रेटरी के पास गए हैं कि हमें यहाँ पर कट चाहिए और उन्होंने, उन्होंने भी जो चीफ सेक्रेटरी हैं उन्होंने भी दोबारा से अप्रोच किया है कि यहाँ पर आकर दोबारा सर्वे किया जाए और जल्दी ही दो चार दिन में यहाँ पर दोबारा से सर्वे करने के लिए पहुँचेंगे और हमारी पूरी टीम उनको वहाँ पर डायरेक्शंस देने के लिए वहाँ पहुँचेगी।
अब अवनीत कौर का अगला कदम क्या है पानीपत के लिए?
<clears throat> मेरा अगला कदम यही है, मैं पानीपत की जनता को यही कहना चाहूँगी कि आपने मेयर बनाया है, आपने अपना मेयर बनाया है, मैं आपकी खुद की मेयर हूँ। आपको मेरे चार साल में कहीं पे भी मेरी कलम इस जगह नहीं चलेगी जहाँ पर आप लोगों को, आप लोगों के मन में ये बात आए कि हमने किसको वोट दिया। आपको हमेशा गर्व महसूस कराऊंगी मैं और पानीपत के अंदर ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स, मेरे ड्रीम्स जो है, मैं उन चीज़ों से अभी भी जो है बैक, बैक फुट नहीं कर रही कि मैं ये काम नहीं करवाऊंगी। जितने भी मेरे ड्रीम्स हैं सबके, सबके ऊपर, मेरे सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर जो है पेपर वर्क चल रहा है और मैं पानीपत की जनता को बस यही कहना चाहूँगी कि आप अपना आशीर्वाद मेरे ऊपर बनाए रखें और इन सरकारी कामों में काम होने में काफ़ी टाइम लग जाता है और, और मेरे तो काफ़ी बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, इनको आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। उस पेशेंस को बरकरार रखें और अपना आशीर्वाद मेरे ऊपर बनाए रखें। जल्दी से जल्दी आप लोगों को अपना पानीपत हरा भरा, स्वच्छ और साफ नज़र आएगा।
एक आखिरी सवाल, ठेकेदारों की फाइलें खुलवाएंगी जो सड़कों के ऊपर सड़कें बन गई, जो टेंडरों का वो है, उसके ऊपर थोड़ा सा अपने जो क्लियर करें, फिर लास्ट सवाल आपसे।
जी देखिए, अब ऐसे तो कहीं, क्योंकि हमारे पानीपत के 26 वार्ड्स हैं और 26 वार्ड में हर गली में या किसी ना किसी मोहल्ले में ऐसी शिकायत मिलेगी। जो जो मामला हमारे सामने आएगा हम उस चीज़ के ऊपर जो है कार्रवाई करेंगे, उस चीज़ के ऊपर प्रॉपर देखेंगे कि क्यों ऐसा हुआ। और अगर इन केस कॉन्ट्रैक्टर ने अपनी मर्जी से कोई काम किया है या अपने फेवर के लिए, अपनी मॉनेटरी फेवर के लिए उसने कुछ ऐसा काम किया तो उसकी पेमेंट जो है रद्द कर दी जाएगी और अगर उसकी पेमेंट हो भी गई होगी तो उसके ऊपर हम लोग एफ I R भी करा सकते हैं।
बिल्कुल, चुनाव के बाद अवनीत कौर एक्शन में दिखने की बात कर रही है, लेकिन भ्रष्टाचार के मामले में अभी भी खुल कर नहीं बोल रही। इंतजार रहेगा क्या करेंगे ये, फील्ड में कैसे रहेंगे, अ, पिछले अ, मीडिया में जो मामले उठते रहे हैं भ्रष्टाचार को लेकर, उनके ऊपर भी पाँच साल अब इनकी नई सरकार बनी है, इनसे गुफ्तगू करते रहेंगे और इनके हर एक्शन पे VOICE OF PANIPAT जो है नज़र बना के रखेगा। VOICE OF PANIPAT के लिए प्रदीप पंचाल के साथ कुलवंत सिंह।
Balaji electronics near Indian Bank GT road Panipat. ASM RO लगाओ, पीलिया टाइफाइड जैसी बीमारियों को दूर भगाओ। डेकिन एसी पर free gift, 10% cashback, 0% finance exchange offer. हर प्रकार के मोबाइल फोन 0% फाइनेंस पर उपलब्ध।